दो ही लोग है इस दुनिया में, जिन्हें मैं सबसे ज़ादा प्यार करता हूँ, जिन मैं से एक मर गया, और दूसरी है श्रती जिसे अब मैं मारने जा रहा हूँ इनुती तूडिया अच्छी है न मा, दीदी, ये रिंग्स, ये लीजे, बहुत सब्सक्राइब एंकल, आप पानी पीएंगे अंचम्स, स्यम्हा हूँ प्यूब प्यूब पुलीक्स! आपार मेरे गारा निकलो! बया तुम जोग! दुमनी कर जाओ यहां से! तुम मजे थोड़ो! भाव जो जोग! मेरी मजह से! तुम्हारी जन खात्रे में पड़ सकती है लाज सलाम तमिल नाडो और आंधर पदेश के बीच में हमारा एक बहुत छोटा सा गाउं था जहां हम भसी कुशे रहते थे लेकिन वहां के कुछ राजनेताओं ने अपनी राजनीत की वज़े से हमें जंगल में जाने को मजबूर कर दिया पुलिस और प्रशासन ने भी हमारी कोई मदद नहीं की मजबूर होकर हमें ये कदम उठाना पड़ा जिसे आज नाम दिया गया है नकसलवाद हम अपनी जमीन के लिए लड़ते हैं अपने लोगों के लिए लड़ते हैं अपने हक के लिए लड़ते हैं लेकिन हमारे लिए कोई लड़ने को तयार नहीं सिंदोर खून चंदन बंदोग बाजन हिरन को मारा लाल खून से लहराता हुआ हमारा ये जंडा चील के पंखों की आवाज हमारे सीने में तहकती हुई ये आग लाल रंग की सूरज की ये किरने बंक खुले हुए आंदोलन नीज घूमने वाले हमें उनका सामना करना है और कभी भी सिर जुका कर मत जीना दोस्तों सूरज की रोशनी हाथ से कौन रोक सकता है किसके लिए कौन सी लवाई हुई कौन सा युध कितने दिन हुआ इतिहास का मतलब सिर्फ और सिर्फ तारीख है नहीं है आंदोलन हमारा फर्ज है आंदोलन हमारी जिन्दगी है आंदोलन आंदोलन हम लोग नकसलवाद छोड़ देंगे इन जैसे लोगों को जिन्दा नहीं छोड़ना चाहिए हम लोग नकसलवादी हैं हमारी लड़ाई जंता के बदलाव के लिए है हमारा सिध्धान अपने देश की जंता के लिए आदर्श होना चाहिए अगर हमने हार मान ली तो जंता का क्या होगा इस तरह से नकसलवाद अंदोलन छोड़ना बेवकूफी है जंता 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 भाण में जाए ऐसी जंता अपने आशो अराम को छोड़ नहीं सकती है और न्याय की बात करती है जंता रात दिन हम लोग इनके लिए खुन भार हैं और किसी को भी हमारी परवाद तक नहीं है 15 दिन से उसने खाना तक नहीं खाया उसके बावजूद वो लोगों के लिए लड़ रहा है कोई उसे खाना देने वाला भी नहीं है उसकी मा के दियाद के तीन दिन हो चुके है एक नकसली की मा समझ के अनातों की तरह छोड़ दिया है उसे ऐसे लोगों के लिए क्यों खुन भाओ? हम नकसलियों ने अपने जीवन जोग दिया है जंता की भलाई के लिए और इसकी माँ को कोई कंधा देने भी नहीं आया ऐसे बेशरम लोगों के लिए साथ साल से हम लोग अपने लोगों की खुन की नदिया भागर जी रहे पैसे डर्पोक लोगों के लिए लड़ना क्यों दरूरी है लड़ते लड़ते ठक चुक्या है हम रुको आज तक हुआ हर एक अंदोलन किसी ना किसी स्वार्थ के लिए हुआ है लेकिन सच्चाई की राह से पैदा हुआ है यह हमारा नक्सलवाद अगर तुम्हें लगता है कि तुम सही हो तो तुम जनता के साथ रह सकते हो अलुदा लड़ते लड़ते हम बहुत धग गये थे और ऐसे समय में शत्रू ने जो फैसला किया था वो हमें एक नई दिशा में ले जाने वाला था इसनिये इस दल को और नहसलवादी सिंदगी को आखरी सलाहा सब्सक्राइब सर ये बताइए सभी नकसलवादियों ने अपने आपको सरेंडर कर दिया है तो अब सरकार ने जो उनसे वादा किया था वो पूरा करेगी आपको क्या लगता है कि बाकी लोग भी आत्म समर्पर करेंगे देखे सरकार जो वादा करती है वो हमेशा पूरा करती है ये सारी चीजें हमारी जिन्दगी में बदलाओ और जन्ता में खुल मिल जाने के लिए हो रही थी हमने जो कुछ भी किया वो गलत मामते हुए कोट में हमारे लिए एक महीने का रिमान चारी किया जहाए कि अधरना इतक कीक में आपक महीत्यारा हुए记 आस्यारी पिर खेaireक कुछ जल्डी जल्डी और श्रूँ allora चलो कुछ उट्डरो जल्डी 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 उत्रो जल्डी उत्रोप जलो जल्डी जलओ कि अची अची आप ना जाने मेरा दिल खोगए आप लगा गया अपलगा गया यह नोग यह चेंज सनेचर है यह पिक पोकटर नकसली है सर नकसली अपनी ही आदमी है आत्म सभरपन किया है इन लोगों ने सर क्या नकसली वाद से ठक गए क्या वागना चाहिए था ना खेर मेरे प्यारे नकसली हो तुम लोगों की भाईगरी जंगल तक है लेकिन यहां का बाप मैं हूँ आई बात समझ में हाँ तो मेरे दोस्तो चलो अपना असली नाम बताओ ए तेरा नाम कहे रहे शत्रू शत्रू मतलब विरोधी अबे हमारी बीच की दुश्मनी नहीं पूछ रहा हूं तेरा नाम पूछ रहा हूं शत्रू ही मेरा नाम है शत्रू अब ये तू शत्रू नहीं है मुझे ये सभी शत्रू नजर आ रहे है ए शत्रू, चल साइन कर साइन करना यार एए, सुन भे, शत्रू को पहले अंदर ले जा तुम लोग शत्रू नहीं हो लेकिन तुम लोगों की खातिर दरी मैं अपने हिसाब से करूँगा सुन भे सच बताना आतमत समर्पन किया भाग नहीं पाई इसलिये ना चला अबी जा शत्रू शत्रू आरे रे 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 रे, क्या बात है? कितना डिसिप्लिन है! सब लोग लाइन में खड़े हैं, वो भी मेरी जेल में लाइन में खड़े हैं! क्या मैं इतना अच्छे जेलर हूँ? एंए, एक काम कर, सब के लिए चाय बोल जा! आरे रे रे, रे रे, बहुत खुप! अब ये क्या इंसान और जंगली जानवर को एक लाइन में घड़ा कर दिया नो नो ये तो गलत बात है सुनो अगर ये लोग साथ रहेंगे ना तो मैच फिक्सिंग वाल हो जाएगा ये नक्सलवादी तो बड़े संसकारी निकले यार अब क्या करूं क्यों रेज जब इतनी संसकारी थे तो नक्सलवादी बनने की क्या जरूथी अरे अरे इनके कारण तो अपना जल स्वर्ग बन जाएगा नो टेंचन, अनल अटेंचन, ओक्या है हाँ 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 स्वारी फोर दे इंट्रप्शन हाँ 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 हेए तुम नक्सलवादियों में सोशल सर्वीस होगी लेकिन जेल में सल्फ सर्वीस है, समझे है हाँ हेए ऐसा क्यों गूर रहा है मुझे खाएगा क्या हाँ ये नक्सल मुझे खाएगा हाँ कंट्रोल कंट्रोल हाँ अरे इसने तो कंट्रोल कर लिया तुने आथ रखा और इसने कंट्रोल कर लिया लेकिन मुझे कौन कंट्रोल करेगा बे जब तक मैं कंट्रोल में हूँ तो ब्लोग सेफ हो देशत पैदा करनी है तो हाथों में बंदुक होनी चाहिए नेकिन बंदुक सही हातों में होनी चाहिए इसको करंट शोट लगाओ कारण क्या होगा पुलिस डिपार्टमेंट इसकी छान बिंद कर रही है और बाकी के लोगों पे भी निग्रानी रखी हुई है ऐसा हमें अपने अज्या सुत्रों से बता चाहिए अरे हर आ हैँ अर्यारожд क्या है एक किउम मा रहा हुनहें हां कई दियोगा ना गलत करनी के आदत है तो कंपलेंटीद दिशलशा न सुस्पाद कि आ, मारा क्यों जाती दुश्मनी थी हर जन्म के साथ हम लोग जब भी तुम लोगों की कर्टूते याद आधे थी तो मेरा दिल करता था कि तुम लोगों को सीता बॉम से उड़ा दू लेकिन मैं मजबूर हूँ कानून का नोकर जो हूँ इसलिए मेरे हाथ बदे हुए अब हम बदल चुके हैं सर ओ ये लोग बदल चुके हैं क्या बेवोकुफ जेसी बाते करते हो तुम्हें फॉरिस पोलिस और मिलेटरी फोर्स तुम सब लोगों को ढून ढून के मारेगी मैं ये कभी मान नहीं सकता कि तुम लोग बदल चुके हो तुम लोग घतर हो और हमेशा रहोगे समझें कल जो आदमी मरा ना उससे सिर्फ इंफॉर्मेशन मागे थी नहीं दी ठोक दिया क्या गलत किया मैंने मुसे कोई आदमी ने बचने वाला सबको मारोगा जो इटलिस पे है सबको हुँँँँद्ध चलो जल्दी जल्दी हाथ चलो रहे क्या भे या आम किस खुशी में है काम चोर तु कोई घर दमाद नहीं है जो तेरी खातिरदारी होगी तु सिंट्रल जल्दी का कैदी है समझा चल जा कर दो एए चलो अच्छे से दो सुने दू साइड हट एए फटा फट काम करो एए क्या देख रहे एए तु क्या कर रहे है याँ चली दरा ये सारे बात्रूम शत्रू से धुलबाने है समझा ना एए शत्रूम प्रूल जए। लॉर दो जे हुआ हुआ सारी, सार. शत्रू, हम सब खुद को सेरेंडर कर देंगे, ये तो हमने सोचा था, लेकिन यहां आकर ऐसे फस जाएंगे, ये नहीं सोचा था, भाई, हम लोगों से हर कोई इंसान डरता है, और वो जेलर हम लोगों को डरा रहा था, जानूरों के साथ रहते थे, तब तो कभी डर नहीं ल हम से डरते थे वो आज हम लोगों को डरा रहें, हमारे सिर्पे बेटके नाच रहें, इससे तो जंगल अच्छा था, यहां तो जिल्द की जहन्दू हो गई है, ज्यादा होश्यारी मत कर, वरना तेरे पोस्ट माटम रिपोर्ट में एंकाउंटर लिग देंगे, काम कर, काम हमारा ये युद्ध हमें कहा लेके जाता है, शत्रू, तुम्हारी बेल हो गई है, कल भी एक ऐसी ही बेल हुई थी, वो बस से गाउं जा रहा था, लेकिन इससे पहले की गाउं पहुंचता, नकसल वादियों ने उसे माड डाला, वो लग तुम्हारे गाउं में अभी भी ये देखो, पढ़ो इसे, अगर तुम्हार से बाहर निकले, तो वो तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकते हैं, तुम अच्छी तरह से सोच लो, कि तुम्हें क्या करना है, चल चल, नेख क्या रहा है, चलना, चिन नकसल वादियों ने आत्म समर्पन किया था, उन्हें मौका देखकर इंकाउंटर करो, ऐसा कहता हमारा पुलिस डेपाट्पेंट, गाउं गये तो तुम्हारे ही लोग तुम्हें मार डालेंगे, फिर अब कहां है, इंट्रोगेशन में, इंट्रोगेशन मतलब पुलिस की मार और तुम्हारे जिस्म के बीच की दरंदिगी का खेल, ये इंट्रोगेशन उस वक्त तक चलता है, जब तक दोनों में से कोई एक ठक ना जाए, तुम जैसे लोगों का गुनाह के दलदल से बाहर निकलना ही, जानते हो सबसे बड गुनाह है, बंदूक पकड़ने वाले इंसान के जिदिगी कितनी होती है, तुम्हारी बंदूक की गुली से, जब किसी का खून हो जाये तो खेल वहीं से शुरू होता है, और जब किसी और की गुली तुम्हें लगती है, तब तुम्हारा खेल खत्म हो जाता है, जंगल मे भगाने वाला काम मैं दूँगा करोगे तुम पहले अभी को छोड़ दो पहले जिस चंता के लिए जंगल में जाके हमने हत्यार उठाए थे अब उसी जंता के भीच में रहने के लिए हमें फिर से हत्यार उठाना पड़ेगा अब खुद जीने के लिए F.I.R. एरेस्ट वारंट जो हम नहीं कर पाये थे वो सारे काम मैंने शुरू कर दिया जल्द आपके कच्छे मकान को पक्का बनाया जाएगा ऐसी सिफारिश मैं सरकार से करूँगा और मुझे पूरा विश्वास है क्यार में अबनाया आ थे यहांसे भागो यहांसे फिखो इसलिए अधर बंगो मुक्तो थे पित्रों से ऑचरव अपके सी इनकरी इसलिए ने हरो टों को कंडितो दूटु इसलिए अवर आपिश्वास्य नहीं, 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 आखिर तुमने मुझे क्यों मानना चाहते हो, मुझे बाप कर दो, मुझे मत बारो, मत बारो मुझे, पिह闇द आरो, मुझे करो दो मुझे क्यों एक अ, युझे, युझे बारो मुझे लात् hijちक, युझे जुबान लड़ा था है दूंग क्या बहुत नाटक बढ़ गया तेरा ज्यादा बोले काना तो ठोक दूंगा समझा चल जा लोग भगवान से तो नहीं डरते हैं लेकिन बुलेट को देखते ही डर जाते हैं इसलिए मैं भगवान से जादा बंदूक से निकलने वाली बुलेट पर यकीन करता हूँ तुम लोग मेरे फिक्स किये वे टारगेट पर काम करोगे पुलिस डिपार्टमेंट तुम लोगों के साथ रहेगा अगर तुमने टारगेट पुरा नहीं किया तो पुलिस तुम्हें टारगेट करेगी शत्रू शत्रू गैंग का नाम सुनते ही शहर में रहने वाले हर एक के दिल में डर पैदा होना चाहिए खौफनाक टर हाई नमस्ते सर नमस्ते नमस्ते जी सर क्या बात है यार प्रमोशन मिल गया तुम्हें जी सर ये भी सही है चार धंदे वाली लड़कियों को पकरवा कर अख़बार में फोटो डाल दो प्रमोशन क्या बात है एक काम करो माउंट रोड पर कुत्तों का आतंक जारी हेलो कल कि ये हेडलाइन डाल दो कुछ नया हो जाएगा लुंगों के लिए मीडिया को एंटर्टेंडमेंट का चैनल बना रखा है तुम लोगने कभी नहीं सुत्रोंगे जाओ वेवकूफ हाई सर्फ अच्छा सपना हां बाहर जो होंडा सिटी खड़ी है वो तुमारी है हास किसी ने गिफ्ट किया है वो क्या है कि गड़ केड़ी जिलानी केस के टेप्स गाया यहां पर ऐसे बेशमार नेता है जिनके इलिगल कॉंटक्ट्स हैं उन्हें भी कवर करो कुछ जोल कर फिर होंडा सिटी के आए तुम तो बेम डबलो जे सकती हो हाँ बहुत खुल गुद मारिंग सर्फ बोलिये आज कल के अख़बारों में सिर्फ हमारा अख़बार ऐसा है जो डंके की चोट पर सच लिखता है ऐसी हैडलाइन्स मैंने पढ़ी गुड मान गया मैं है हैदराब तुम चाहते क्या हो इस तरह निउज में डाल कर अपना अख़बार निउज चैनल सब खत्म कर दूँ उन लोग के बारे में छापने में डर है कुछ सोचो तो सही हम् आप छापेंगे या नहीं या एक दिन मैं ही ये सारी सच्चा ही पब्लिक के सामने बता दूँ इससे त तुम्हारा नाम भी होगा और अच्छे पैसे भी मिलेंगे, बोलो क्या करना है? सर, कल रात को मेरी पतनी कह रही थी कि आप भी ऐसी न्यूस छाप कर हमारे लिए दो चार बनारसी साड़ी दिलवा दीजे, लेकिन मुझे लगता है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैंने कहा कि ऐसा करने से बहतर है कि मैं तुम्हें किसी और के साथ देज़ दू, क्योंकि जो अपन इमान बेच सकता है, वो अपनी पतनी को भी बेच सकता हो, लेकिन शायद आप ऐसे नहीं सोचते है सर, इसने जैसे चाहिए लिखे क्या भाई? डर गया क्या? बहुत भारी है बंदूक, उठाने के लिए किसी को बुलाओं क्या? भाई, इससे चलेगी की नहीं चलेगी बंदूक? हाथ में बंदूक और बंदूक में गोली होना ही काफी नहीं होता, इससे चलाने के लिए कलेजा चाहिए चड़ी पहनने की उम्र मही मैंने बंदूग थाम ली थी भद्रम के प्रोफाइल में डर नाम की कोई चीज नहीं है जंगल जंगल मारे मारे फिरना और अर्ट तो आज ये नहीं बचने वाला ये सब के सब खून बहाने वाले लोग है आतों बंदूग लेकर खुद को शेर सम कोलन से हमें सब कुछ मिलने वाला है मेरा भारत महान है मेरा भारत महान है ऐसा जोश दिलाकर तुम लोग मुझे जंगल में ले आए पैंट के अपलने गंद के ऐसा सोचा था लेकिन मेरे हाथ में इसी ठकेली बंदूग देदी जो ठीक से चलती भी नहीं दुवारा अगर इसी हरकत की तो जान से जाओगे पाद्रा भाई बिलकुल सही बोल रहा है मैं तो बोलता हूँ शूट कर दो इसे अगर जर्वत पड़ी तो तुम्हारी जगा बैजल चला जाओंगा भाई गाम एक छोटे से जगड़े में मैंने मुक्या से सिर्फ इतना ही बोल दिया जरूरी गाओं के लिए मुक्या भी है उसी समय इसने आकर क्या का पता है देखने में तो तीली लगता है और बात करता है के 47 चलाने की अगर मेरे हाथ में 47 आ जा तो पूरे गाओं को मैं तर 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 करके उड़ा दूंगा इतना जिगर तो है ना मेरे पास भाई लेकिन इस देवा आगया भाई पूरी बस्ती के लोग रंगों में डूबे हुए हैं और तुम लोग यहां लड़ाई कर रहे हो होली खेलो मस्ती करो पुरा नमानो होली है यह जेके नारायन है जनता के बीच न्याय और नीटी दिखाने वाला एक नाम चिनने ताय पुलिस ने उन लोगों के खिलाफ हमारे हाथों में बंदू के तमाई थी और इस जेके ने अपनी पॉलिटिकल पावर से हमें एक जक्रवियू में डाल दिया जिसमें हम पुरी तरह से फस गए जैरी पुद्यापूर हमेले की समझ में नहीं आ रहा है वो बेवकूफी पर उतराया है जनता के नाम पर दर सेकर जमीन इकट ठाकी है वो भी हमारे जैसा ही है लोगों को डरा कर सारे कागजाद भी ले लिए मैंने समझाय लेकिन नहीं मनें अगर ये डील होती है तो साथ करोड तुमारे चार करोड साहब के धाई करोड और मेरे पचास लाग अगर तुम राजी हो तो एक बार कोशिश करके देख सकते हैं अभी कहां जा रहे हो तुम डील डन डील डन हो गई तो ऐसे ही चले जाओगे उसके बारे में जाना नहीं चाहओगे युथ लीडर सिटिंग एमेले गन ये नहीं देखती कि वो एमेले है या नहीं बस इसमें गोलियां होनी चाहिए शत्रू इसका खोन बहुत गरम है और ऐसे कामों के लिए गरम खोन की नहीं दिमाग के जरूरत होती है गन के पास अगर दिमाग होगा तो कभी नहीं चलेगी कर दो कर दो है कैसा है बेटा चाहिए आपको चाहिए शत्रू इह ले बेटा मेरे घर वही आता है जिसके कोई मजबूरी होती है या तो लाइक बंद होता है यही वज़ा है कि तुम यहां अंदर तक आ सके काम बोलो शत्रू भाई ने लैंड पे प्रमांगे है अपना प्रसंटेज बताओ शाहे तो फोन पे शत्रू से भात कर लो है कौन अशत्रू जंगल से भागे हुए जानवर हो तुम सब तुम सब को शूट कर दूँगा मैं तुमारे इतने हिमत मुझे धंकी देने की हिमत कैसे हुई जिससे दुन्या डरती है उसे धंकी देगा प्यारा वेटा हमारे साथ चलोगे हमारे पास बहुत खिलोने हैं 147 भी वैसे हमारा घर जंगल जैसा है वहां बहुत खतरनाक लोग हैं लिकिन हम उनके साथ खेल सकते ह बोलो छोटू चलोगे ना शत्रू ने कह दिया तो मैं लेकर ही जाता हूँ फिर चाहे वो पेपर हो या फिर जान आज से पहले मैं विरप्पन के गैंग में काम करता था विरप्पन के मरने के बाद में टार्गेट मैं बन गया मेरा नाम था प्रभु देवा और मेरा बाप मुझे प्यार से प्रभु देवा ही बुलाता था प्रभु उर्फ देवा तब से मैं उर्फ देवा बन गया भाया हमको एक डाउट है प्रभु देवा तू है देवा तू है? यह अलियासर कौन है? कॉमेडी कर रहा है भाई कॉमेडी कर रहा है भाई रखते दूँगा कॉन इतना चिल्ला रहा है? कॉन इतनी जोर से चिल्ला रहा है? वो भी देवा के सामने है दिल्ली दिवित नाउच चल रहा है भे? आँ देवा से गले मिल जा बाग, अब जा आँ आप मेरी जान है कतम से क्या करता है मूलटका की जाटा है मैं तो बहुत ही खुशू क्या बात है? क्यों चिल्ला रहा है? ये जंगली कुत्य कोत्य के तरह है मू चाटता, क्यों घुम रहा है तू आज में बहुत खुशू अच्छा तो यह बात है क्या ऐसा कौन सा तीर मारा है जो यह से नाश्टा घुम रहा है यह पकड़ और बात कर लंगूर कहीं का लक्ष्वी एफीर-टेखने का बहुत मंद कर रहा है बहुत बहुत कर रहा है आज इसक्रीं के तिले कंद आद आती है रात दिन तुम्हारे ह्यालों में ही रहती हूँ मेरा भी यही आल है जब से I love you बोला है तूफान तूफान आगया है मेरी जिंदगी में कहीं तूफान में उड़ना जाओ ऐसी बात है क्या अच्छा ये बता तुम AK47 जैसे हो या जंगला की पंदूक जैसे हो बोलो ना अच्छा जोक है I am fine, I am fine वन मन्थ सेंट्रल जेल अंडर कोर्ट मेंटर I am fine ये देवा भी fine है हाँ वो भी fine है I am very very fine लक्ष्मी लेकिन मैं तुम से दूर नहीं रह पा रही हूँ भी शत्रु भाई का फोन आया था वो चेरी पैसा लेकर भाग गया, वो शहर से बाहर जाए, उससे पहले उसे पकड़ना होगा बाई, देवा को सब कुछ पता चल गया है, आगे जाकर तीसरी गली से तुम लोग निकल जाओ, कोई बात होगी ना तो देवा को फोन करना चेरी, रोई चेरी जेरी का है, वो कुछ दिनों से घर पे ही नहीं आए, क्या बात है, जब भी फोन करते हैं, उनका फोन स्विच आप बताता है, वो हमेशा ऐसे ही करते हैं, घर पे बता कि नहीं जाते कि कहां जा रहे हैं ये कौन है, ये मेरी बेटी है चेरी से बोल देना, पैसे देकर अपनी बेटी ले जाए, अगर इस बात की खबर किसी को हुई, तो इसका मारा मुझ देखोगी, यारी क्या कर रहे हूं, छोड़ दो इसे पहली बार लाइप में शुती का हाथ पकड़ा था, तभी मैंने फैसला कर लिया था, कि इसका हाथ कभी नहीं छोड़ूगा, अब भी वही बात है, उसे नहीं छोड़ना चाहता हूं, बिना मारी है अबे तिली, मेरे जैसा मोटा हो गया तो क्या करेगा? डाइटिंग कर लोगा और के तुम्हारा सब काम हो जाएगा बोला ना, देवा के होते हुए कोई काम रुका है क्या? अबे तु मुझे धमकी दे रहा है क्या? कौन है? यह मुझे धमका रहा है भाई, अरे तुझे अरे तो क्या कहा रहा है? कस्टमर केर वाले कट करनी की धमकी दे रहे हैं तेरे बाप कराज है क्या? अच्छा तो क्या करेगा तु उससे पता नहीं मैं कौन हूँ, देवा! बाई, चेरी की बैटी है, जब तक पैसे नहीं मिल जाते है, यह यहीं रहेगी तुझे भी वो दाड़ी वाला मेरी तरह उछा कर यहां लाया है क्या? खाना खालो, खाओ ना, क्या हुआ? है, देवा, तुम जाओ, मैं डिल करता हूँ, चलो खाना खालो, सुनाई ने दिया? पूरे राज्य में, जिसको खाना नहीं मिलता न, वो खाने के लिए देवा का नाम लेते हैं, समझी? एक राज की बात बताओं, जब शेहर में बच्चे खाना नहीं खाते, तो उनकी मा कहती है, खाले, नहीं तो देवा आ जाएगा, देवा को बुलाओंगी, देवा तुझे ले कर जाएगा, मेरे नाम से डरा कर उन्हें खिलाती हैं, वही देवा मैं हूँ, तुम खाना ये खा लिजे, अरे तुरुख, देखो मेरी बात सुनो, तुम महमान बनकर आई हूँ, यहां हम उठा कर लाहीं, इस बात को साइड में रखो, तुम वो पहली लड़की हूँ, जो हमारे घर आई हूँ, खाना खा लो, तुमने नहीं खाया, तो हम लोग भी नहीं खायेंग तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर इसने नहीं खाया, तो ये तो मरी जाएगा, बागी तुम्हारे हाथ में है, मसका मरने की ज़रुवत नहीं है, खाना होगा, तो खा ही लेगी, एए, तु क्यो बीच में बोल रहा है, मैं बात करना हूँ ना, मुझे बहुत नीदा रही है, सुबह उसका फोन आने वाला है, नीदा रही है, देखो तुम इसका बुरा मत मानना, अभाय आइना है आइना, तुम नफरत से देखोगी तो वो दुश्मन नजर आएगा, एक बार उसके सामने प्यार से जाओ, येकीन माननों अभाय दिल का बहुत अच्छा इंसान है, उसके दिल में सबके लिए प्यार ही प्यार है, मैंने यहां से कई बार भागने की कोशिश की, लेकिन उसके प्यार ने मुझे यहां से कभी जाने ही नहीं दिया, अब है बहुत अच्छा इंसान है, मुझे भागना है, भागना है, मुझे भाग पाद्रा उठो पाद्रा उठो ना चल्दी उठो आमें भागना है उठो ना नहीं तो दाड़ी वाला जाग जाएगा एए उठो ना भात्रा देवा हूँ यार अब अब अच्छर देवा को काटने की हिम्मत कैसे की तुने एक पैग लगा लेता हूं आराम से नीद आएगी ज्यादा नहीं मारूंगा नहीं तो पेट खराब हो जाएगा सामने आओ, देवा किसी से नहीं डरता अरे, अब कौन है? ये क्या? ये तो भूत फिल्म का सिच्वेशन लग रहा है देवा, किसी भी सिच्वेशन से नहीं डरता क्वाटर खाली हो गया? इस इस लोगाई, प्लावन, ये वाई टेवा यार कॉति उपनी इस नहीं तो देवा तरा कुछञें कर पाएंगा ये तुझा पता है बोट्नी इस तुछा पता है ये आँ three को एसा एफ वह मैं करेंगे से अपमातल प्ला करर भाई प्लिष्टेशन चाल रिपोर्ट लिक्वानी अज़ेशे खागा दूरों यहकोन है स्वास थाफ़े गोल हुंहए तुझे चल दिया मुझे नीद आ रही है साथ आए थे साथ जाएंगे टूने जंगल में मेरे साथ कसम खाई थी ना साथ जिएंगे साथ जंगल है यह तो दगाबाजी है मुझे अकेले छोड़ कर भाग गया यह कुछ न्याय है क्या खुद को समझता क्या है कि देवा किसी से नहीं डरता किसी के बाप से भी नहीं डरता यह अभी बताता हूं जिन्दा रहना है तो यहां से भागने की कोशिश मत करना जाके सजाओ जिन्दाओ क्यों बे यह क्या कर रहा है तू वह आ गई है ना इसलिए तो आहां जाकर हिलना यहां क्यों हिल रहा है कैसी हो तुम मुझसे मिलने आई हो क्या मुझे पसंद करती हो तुम मैं तुमें बहुत पसंद करती हूं जान लेली मेरी बदरब भाई इसने तो मेरी जान लेली अर देवा भाई जान लेली इसने मेरी हे सुनो इससे शाजी करने के चक्कर में सारे रिष्ट Nelson taughtलों कर Teers तुम ने इस अइसा क्या देखा इन मीना काम के मैंने हवा में घूमते देखा मैंने ऐसा पहले कभी नहीं देखा था जब यह हवा में घूम रहे थे ना तभी मुझे इन से प्यार हो गया लेकिन जब यह गवाँ में भटकते थे वहां के सब लोगों से प्यार करते थे पिना किसी फायदे के इन्होंने समाज के लिए बहुत कुछ किया मैंने भी स सोचा क्योंना मैं भी समाज के लिए कुछ करूं इसलिए मैं उस गाउं को छोड़कर इनके लिए इनका साथ देने के लिए हमेशा क्लिए यहां चली आई है भाई जल्दी से इन दोरों की शादि करवादो एक एक फॉरी सेवन की शादिक कैसे उनी चाहे पता है धर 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 अजीग धर गादिक के लिए काहली आई है देनाई हुरी दुरी जेल थी है और दोरों की खism Em मैं की बता अई है ताम besar सक्या कला बाई, ये दोनों शादी करना जाते हैं करने ते आओ, बैठो ना शुरुती, कुछ बोलो तुम्हारे यहां आने से मुझे थोड़ी हिम्मत मिल गई वैसे इन राक्षिसों के बीच में तुम क्या कर रही हो? दिखने में तो समंदर भी भैंकर है भाईया, हमको एक डाउट है यह मंगल सूत्र कितने का है? अपना मुव बंद रख भाई साब आप इसे पैक करतीचे क्यों भे, साड़ी अच्छी लगी न? भाईया, इसे पैक करतीचे भाई, यह तो बनारसी साड़ी है हाँ, पता है लेकिन शादी में न बनारसी साड़ी नहीं दोगे तो क्या सिंपल साड़ी दोगी अच्छा लगेगा क्या? शादी के बाद मैं भी आपकी तरफ मोटा हो जाओंगा बत्रा भाई तब वो मुझे और भी पसंद करेगी न? अबे तू तीली है, तब भी उसने पसंद कर लिया मेरी टरह वो जाएगा तो और प्यार करेंगि अब कर दो दो अज लग रहा है कि यह शहर कितना बड़ा है वह बत्रा भाई रुकना थो कोई अफ़ाद कोई कर रहा है हमने को फोलो कर रहा है बत्रवाई निकलो जल्दी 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 जल् चल्दी चल्दी बद्रबाई चल्दी चल्दी वोदो आरे बद्रबाई बद्रबाई चल्दी चल्दी बद्रबाई चल्दी चल्दी बद्रबाई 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 चल्दी कि अो का ऴुमनापना पुमनेगा का यो औरे इंड़ पुम मोर्भी क्ना तालां पुमना पुमना रल्पध़ अरे वांड़ merciful क्ना यो जो अप हु तर और बादरबे दो आपतत क्यों रहें रहेवा है अ कि आ मीजरा है सर यह देखें सर आपके पार परता हुँ सर आपके पार परता हुँ सर मेरी शादी है सर मेरी शादी है सर मैं छोड़ दूगा सब कुछ दूगा मुझे छोड़ दीजे मुझे कुछ मत कीजे मुझे कुछ मत कीजे मैं जीना चाहता हुँ मैं जीना चाहता हूँ मैं जीना चाहता हूँ सर मैं जीना चाहता हूँ मुझे जोड़ दीजे सर सर मुझे जोड़ दीजे मुझे जोड़ दीजे मुझे जोड़ दीजे एंकाउंटर स्पेशलिस्ट के तोर पर जाने जाने वाले एसपी लड़धा आज ही इस शहर में ट्रांसफर हुआ है आते हैं उन्होंने भूत बूर बेस्ट लाइट और कई क्राइम शामिल रहे शत्रू गैंग के 147 उर्फ प्रशुराम और भद्रम उर्फ वीरभद्रम कहा एसपी ने आज इंकाउंटर कर दिया मुझे बहुत बुरा लग रहा है वो पागलों जैसा मार रहा है और हम मर रहे हैं कुछ नहीं कर पा रहे हैं हम हैदराबाद सिटी में क्रिम्नल्स का नाम और निशान नहीं रहना चाहिए कोई छोटा भी गुनाह करेगा तो इंकाउंटर से उसको साफ करूंगा इस सिटी में आते ही सारे क्रिम्नल्स मुझे ध्यान से सुन ले अगर नहीं सुद्रे तो बदले में डेट बॉडी के लिए तायार रहना इस शहर के इंकाउंटर की काउंटिंग शुरू हो चुकी है यहां से ट्रांसफर होने से पहले मुझे सेंचूरी बनाने का शिर्वात दीज़ें आप तब दीज़ें जमीन पर पड़े हुए वीरों जुकतु ही पलकों पर कभी राश्टी नहीं चमकेगी जब हमारा गला सूखेगा तब राश्ट्र गीत गाएंगे और हमारे कदम नह यही आंदोलन है वही इंकलाब है अबे चुब्बे जब वो जिंदा थे तब भी भाशन देदा था अभी भी वही राग अरे नहीं यहर पहले मेरे भाशन से वो लोग उठकर मुझे मारते थे कि अब भी वो उठेंगे मुझे मारेंगे देखना वो लोग अभी उठेंगे दिल में यहीं उम्मीद है मुठी में शस्त्र है दिल में एक लख्ष है फिर कोई तुम्हें नहीं रोक पाएगा किसी का जोस नहीं रोक पाएगा जानते हैं उसने मुझसे क्या कहा था कहा था तुम आई ना हो दिल के बिलकुल साफ एक बहुत अच्छे इंसान लेकिन तुम्हें जिस नजर से देख रही हूँ तुम्हेवान नजर आ रहे हो पेचारा भद्रम मेरी मा के बाद इसी ने मुझे खाना खिलाया मेरा ख्याल था एक ऐसा मंगर सुत्र जो पहनने से पहले ही तूट गया है पर तुम्हें इससे क्या तुम्हार लिए तो इनकी जानता है अब अगर एक शम्द भी कहा तो जानने लूंगा ब्रोकर की बेटी जा यहां से बाओडी ले जाओ हुआ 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 मुझसे भूल हो गई अब से ऐसा कभी नहीं होगा मैं उस लड़ा को तुम लोगों के बारे में बताना भूल गया हुआ हुआ लड़ा यह हमारे इंफॉर्मर्स है जो काम डिपार्टमेंट टिंग कर सकता यह लोग हमारे लिए करते हैं तुम्हें नहीं पता था इसलिए गलती से तुमने इनके आदमियों का इंकाउंटर कर दिया सर गलती से नहीं चान बुझ का इंकाउंटर किया है हमारा काम अगर यह लोग करेंगे तो सरकार हमें के चूडिया पहने के लिए पैसे देती है आपको तो पता है सर एक एक के उपर बीज बीज कैसेज हैं पूरे शहर में इन लोगों ने तहशत फैला रखिये यह लोगों को नहीं छोड़ूगा जब तक इन लोगों की फाइल खाइल नहीं कर देता कब तक कोई दूसरी फाइल नहीं खौलूगा सर अरके सर एक तो लॉक अप में मर गया और दूसरे किमिनल्स जहां मिले होने शूट है शायट इससे पहले वो हम पर वार करे हमें पहले हमला कर देना चाहिए भाई तुम दोनों को S.P. ने मारा तुम्हारी मौत तुम्हारे दोस्तों की वज़े से होई है अब कोई नहीं बचेगा सब के सब मारे चाहेंगे अगले एक घंटे में शुदी की मौत मेरे आथो होगी सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है एस बिलेटा मुझे उसकी टेटेल्स चाहिए वो अकेले कहा मिलेगा जब तक वो डूटी पर है हम उसे टच नहीं कर सकते वो अपने असिस्टेंट के साथ प्राइविट गेस्ट हाउस में रहता है हम उसे रात में वह ही पकड़ सकते तू से फॉलकर मौका मिलते ही उड़ा देंगे उसका पंदरे दिन के अंदर ट्रांसफर होने वाला है किसी की जान लेना समस्या का समधान नहीं है भाइया मैं जा रहे हूँ दो दिन और रुप जाती है नहीं भाइया यहाँ पर हर पल मुझे उनकी याद आती रहती है भाइया उनके साथ जिंदगी गुजारूंगी इस उमीद से आय थी मैं यहाँ लेकिन अब इन आखों में आसू लेके जा रही हूँ लेकिन इन आसूओं का दर्द तुम भाइया महसूस नहीं कर सकते मरते वक्त उनके हाथ में यह मंगल सुत्र था भाई अब यह हमेशा मेरे पास रहेगा यह उनकी आखरी निशानी है आपकी गणने हमेशा लोगों की जान ली है भाईया काश आपकी गणमें जान होती तो बहुत से लोगों की जान बच्चाती कि बहुत हो गया खुन खराबा बस करिये भाईया आप यह सब बंद कर देजिए बंद कर देजिये बैया चत्री लीजा बैटी नहीं चाटा पानी और आसों का फर्क अब पता ही नहीं चलता बैया थैंग करेंग झालिक रहन सकते हैं उसे मत पीना उसमें जहर है सोरी सोरी मजाग कर रही थी मजाग कर रही थी मैंने कहा जहर है फिर भी पी रहे हो जान की परवा नहीं है क्या या फिर मुझ पर यकीन नहीं है रोकर की बेटी पर क्यों भरोसा करोगे वैसे लक्ष्मी ने मुझे तुम्हारे बारे में सब बताया बिना सोचे समझे मैंने तुम्हें भला बुरा कह दिया प्लीज एक कॉल करना है प्लीज माँ से बात करना है तुम्हारे सामने ही करूंगी मा तुम कैसी हो शुटी तुम्हारे से दीदी की शादी भी रुग गई समझनियारा क्या हो रहा है एक तो मैं भी यहां पर हूँ पतानी दीदी कैसी होंगे तुम्हारे बिना शादी नहीं करोंगी कि ऐसे डायलोग मारती थी वो बेवकूफ उसका नाम राम है मैंने दीदी को समझाया भी था राम नाम की सभी लड़के अच्छे नहीं होते लेकिन उनकी समझ में नहीं पतानी अब क्या होगा मेरे और मा के सिवाए दीदी का इस दुनिया में कोई भी नहीं है पतानी पापा भी कहां चले गए किसी को नहीं बता क्याती थी कि उनके बने शादी नहीं करूंगी मैंने कुछ ज्यादा तुन नहीं बोल दिया ना हां बहुत बोल चुकी चल चाल शत्रुभाई भाई शत्रुभाई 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 भाई आपने जो कहा था वो सही है भाई इस जंगल की लड़ाई से ज़्यादा ज़रूरी मेरा परिवार है भाई मुझे उन लोगों के लिए कुछ करना है इसलिए मैं आप लोगों के भरों से आ गया झाल isएलिए अ आपने यर रे जब भाई एपने परिशψाटवर से बाउके लोगों के साफ आम करा था भाई सारी, मुझे नहीं पता था ऐसा होगा मैं DGP से बात करके उस SP का ट्रांस्फर करवा दूंगा साफ साफ बताओ अब तक हमने लैंड ग्रेविंग, लैंड डिलिंग, काले धंदे और सेटिल्मेंट्स किया है लेकिन अब हम कुछ अलग करना चाहते है शाली मार के मिले अजीज का खून करना है इस समय यह सब करना ठीक नहीं है भाई, चलिए चलते हैं शत्रू पास्तो करोड की डील है इस सेटल्मेंट से हम सब की लाइफ सेटल हो जाएगी सर अब डील का क्या होगा? मैंने एक नई डील सूची है शहर में किसी का भी खून होगा तो शत्रू शत्रू ने मारा है ऐसा सूचा जाएगा फोन मा, कैसी है आप? आप ठीक तो है ना? मैं अची हूँ अच्छा सुन, वो लड़का तेरी दीदी के साथ शादी करने के लिए मान गया क्या कहा? दीदी से शादी करने के लिए मान गया? दीदी बात खोश होगी ना? है ना मा? लकिन तुम्हारे बिना शादी नहीं हो सकती बेटी इसलिए हमने शादी के लिए मना कर दिया है मा मैं आज नहीं तो कल तो आहीं जाओंगी ना मा और फिर इतना अच्छा रिष्टार परिवार भार भार नहीं मलता है मा सबसे बड़ी बात यह है कि दीदी को वो लड़का पसंद भी है लीज मा कैसे भी करके दीदी को मना लीजिए ठीक है मैं कुछ करती हूं तुम अपना ख्याल रखना बेटी ठीक है मा तुम बिना गन के शादी भी नहीं करोगी क्या अच्छा एक बात बताओ मेरी दीदी की शादी तुम्हारी वज़े से हो रही है अच्छा गश्षा ना कहीं उस लड़के को गन तो नहीं दिखा तिमने प्लीज प्लीज बताओ ना बताओ ना प्लीज हाँ बल्वाने के लिए यह करना पड़ता है क्या है डरा रहे हो डमी गन दिखाकर लोगों को डराना आजकल का फैशन हो गया है शूट करोगे, शूट करोगे, शूट करोगे क्या, शादी में पटा के फोड़ने थे, अभी क्यों फोड़ दिया, शादी से किसे इंकार है, क्यों रहे, तुने मना किया, क्या है ना, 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 बैंड वालों को बुक करना है, शादी के बहुत सारे काम बाकी है, झाल झाल शहर में शालिमार अजीज की हत्या और उनकी हत्या का शक शत्रु गैंग पर जा रहा है शालिमार के MLA अजीज की आज मौध हो गई है अजीज मर्जिद से नमाज पढ़कर बाहर निकले ही थे तभी कुछ अज्यात लोगों ने दिन धाड़े उन्हें गोली मार कर उनकी हत्या कर दी और पुलीस को शक है कि इस हत्या में शत्रु गैंग का हाथ हो सकता है मुझे आपसे कुछ बात कर नहीं है सर रोक दीजे बस किजी अब आप एक पब्लिक फीगर हैं सर जनता सब कुछ भूल कर आप जैसे लोगों के उपर विश्वास कर रही है सर उनके साथ विश्वास घात मत कीजे मत कीजे विश्वास घात सर आपकी राजनीती आम जनता के अलावा जन्गल से आये जन्टा की बीच रहने वाले लोगों पर भी शुरू हो गई है सर जन्टा जो जन्गल में रहते हैं उनको जानवर समझती है लेकिन वही लोग अगर उनके बीच रहने आ गए तो आप जैसे जानवरों के सामने वो लोग एक हिरन की तरह लगते हैं सर वो मासूम लोग है सर उन्हें छोड़ दीजे उन लोगों की जान बक्ष दीचे सर जाने दीजे उनको आउट नई सुधरेंगे आप नई सुधरेंगे आपकी ये जो घिनवनी राजनेती है मैं उसे जनता को बता दूँगा यहां के छे लाख लोगों दोरा चुले हुए नियाय और इंसानियत का देवता समझते हैं न आपने आपको वही जनता अगर आपको दोड़ा दोड़ा कर नहीं मारे तो देख लीजेगा भाई भाई यह क्या हुआ भाई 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 धर्मा को भाई धर्मा को धर्मा को कट डाला भाई उस SP लड़ा ने भागा भागा के मारा भाई भागा भाई अगर हम उसे बीना मारे छोड़ देंगे तो भी वह हमारे आत्मियों को मारना बंद नहीं करेंगा आप बस एक बार बोल दो भाई उस लड़ा को मारने से हम सब के जिंदगिया बच जाएगी बोलो भाई मिलता है और यही सच है भगवान ने इंसान को सबसे अच्छा वर्दान दिया है भूल जाना उस वर्दान का इस्तिमाल करो मगर भूलो मत तुम्हें पसंद करने वाले तुम्हारा हाथ थामने वाले तुम्हारे हाथ में गन देखकर आज डर रहे हैं तुमसे पसंद डर पर हावी होनी चाहिए डर को पसंद पर हावी मत होने दो तुम्हें बतलना होगा स्वाल है आइस क्यूब लेकिया जी सर प्राइस क्यूब लेकिया जी सर ब्रेकिंग न्यूज SP लढधा पे शत्रू गैंग का आटैक लेकिन दूसरे ही पलों में लढधा की जान बच गे एक प्राइवेट गेस्ट हाउस में शत्रू गैंग ने रेनेट बॉम से हमला कर दिया लेकिन उस हमले में SP लढधा घायल हो गया और उन्हें घायल उस्था में तुरंत होस्पिटल के लिए ले जाया गया होस्पिटल में SP लढधा का इलाज शुरू कर दिया गया है ये खबर हमें पुलिश डिपार्टमेंट की तरब से मिली है हैदराबादी माफिया कब किसी कहां शूट करने कुछ पता नहीं हलो तुम लोगो को मारने के लिए सरकार ने लड़ा को न्यूक्त किया है शूट एंड साइड का ओडर भी पास हो गया है इस समय तुम लोगों का अंडरगाउंड ही रहना अच्छा है किसी सेफ जेगे पे चले जाओ जेके से फॉरण मिलना है ओ वेलकम शत्रू बैठने का समय नहीं है तो फेर हमें आपकी मदद चाहिए सरकार ने हमें शूट एंड साइड का ओडर दिया है इस समय आप ही हमें बचा सकते हैं पूरे छे लाख लोगों के द्वारा चुनावा एक लोता नेता हूं है आइम सॉरी शत्रू इस वक्त मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता कुछ और है तो काओ बाई ये के से एक बार मैं बात करके देखूँ क्या क्या का हुसने मीडिया के लिए ब्रेकिंग न्यूज जड़ा डी जी पी को फोन लगा हलो जेके के पास गय थे उससे मदद मांगने के लिए लेकिन उसने हमारी बात नहीं सुनी फिर अभी ने उसके सीर पे गन रख दी तो वो अभी से जीवन के लिए भीक मांगने लगा अभी ने नहीं सुना हां जेके को मार दिया तुम लोग पागल हो गए हो क्या कल इस पी आज ए में ले शत्रू ये ठीक नहीं है आखिर तुम लोग क्या कर रहे हो जानते हो जानते हैं अब हम आपको दो अप्शन दे रहें पहला हम सबको सेफली शहर से बहार निकलवा दो दूसरा हम खोदी मीडिया के सामने जाकर सब सच बता देंगे हम लोगों को सिर्फ एक ही आदत लगी है आगे बड़ो चलते रहो जंगल में चलो रहे हैं ए देवा ए यह सड़ी होई चीन्स किसकी है हलो यह मेरा चीन्स है इसे कभी दो भी लिया कर यह दो बैक क्यों लिया है कपड़े नहीं होंगे तो पत्ते लेट लेंगे यह बड़ो किसकी है यह नहीं रखोगे सब कुस रख लिया बेबी रम, विस्की, वियार और बोटिका भी लगाया उधर मैं पर्फियम की बड़ो की बात कर रही हूं पेवडा कहीं का मुझे किसने बुलाया हाँ, देवा भाई, इधर आओ अगर तुम बुरा ना मानो तो एक बात पुछों एक नहीं, दो पुछों तुम्हारे थोबडे का और तुम्हारे गोल्ड चेंग का कोई मिला भेग्या हेई, देवा हेई, चुत्री हमारे साथ रह रहके तुमने भी स्टाइल सिख ली हाँ तो हेई, जल्दी चलो रहे बिवडा कहीं का सबहद कर चाना अगली बार शहर मी आओगे तो मुझ से मिले भीना माच जाना तेक्यर बाई इसा भी साथ ले चलो अभी जब हम लोग सेफ हो जाएंगे तो लड़की को वापस भेज़ देंगे जिंदगी का जो मकसद नहीं था उस जिंदगी को शुती से एक नहीं पहचान मिली थी लोचली में जहाने चले तुम दिल थोड़ा दिल का थोड़ा है अबसं दिल थोड़ा हसता थोड़ा थोड़ा दरता दिल से मैं पूछो आहां मैं चले अच्छे लजने लगे हो दिल ये केरा हार मेरा आगों मैं बस लगे हो मुझ पैसर है तुमारा जहाने चला हूँ वहाँ चले तुम दिल थोड़ा दरता थोड़ा है गुमसुन दिल थोड़ा हसता थोड़ा थोड़ा दरता दिल से मैं पूछों कहां मैं चला हूँ अच्छे लगने लगे हो दिल ये केरा है मेरा तुम बसे हो आखों में मुझ पैसर है तेरा की अखिर अखिर ढूने के लिए गोड़े हां तो मां क्यों करूं ये सब आप भी कमाल करते हो सब कुछ है् वह क्षामी डुएंगे आपक नुट फस्केया अच्छा आपकर दोबृ लाहीं है अजया उन्वाव शुद्रमा में आजां आजाओ शत्रु मामा आजाओ शत्रु मामा आरा हर्चाव सब्सक्राइब खदम रखते हैं तो गांजे की फसल भी तुलसी बन जाती है मामा सरकार चाहिक कितनी भी आये चाहिए लेकिन गांजे का कोई हाथ नहीं लगा सकता है ना कमान मामा चलो उसका राम क्या है मामा लड़ा लड़ा गया खड़े में अगर मिलेगा ना तो उसे गांजे में चला दूगा मेरे संग तम हो नहीं कोई गम है तेरे संग जीना मेरा मेरी ना तेरे लिए हूँ मैं ये तुझे है बताना मेरे संग यारा तेरा ठिकाना इस प्यार तो ये दूर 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 तो चाहे हर बंतो ही मेरा हूँ मैं आभी जाँ आभी जाँ मेरा दीर दीर तेरी सूरत मेरी आखों में बस जायो सरम मेरी कसम तुझ से जुड़े हम अब नहीं है गम कोई आए अब दो कहुना काट के रस्ता अकेले चलूना आए तो साथ भी चलना हो हम साथ देतों पैसे लगे दुश्वन के जैसे तू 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 आज नहीं बच्चेगा मेरे हाथों से तेरी चमर्ण मेरे कप्ड़ों नहीं है और मेरे कप्ड़ों पर लगाता है यह क्या बोल रहे हो मामा उसे छोड़ दो वह बच्चा है मैं देख लेता हूं उसको ठीक है तू बोल रहा है तो छोड़ रहा है इसे मैं तू खड़ी खड़ी क्या देख रहे हो रहे हैं अच्छा भाई मुझे तो शक हो रहा है कि तुम्हारा नाम देवा है इसमें शेक करने वाली क्या बात है मैं नेम प्लेट लगा कर घुमूँगा क्या अच्छा छोड़ो भाई चलो एक गेम खिलते हैं ऐसा गेम बिल्कुल नया बहुत मज़ा आएगा चलो बताओ इसे तीन बार पी कर तीन कदम चलकर दिखाओ तो मैं माल लूँगा कि तुम्हारा नाम देवा है तीन बार पीऊँगा और टीस कदम चलूँगा चलो इसमें क्या है देवा एक देवा को याद नहीं आ रहा है दो कुछ तो गडबर लग रही है तीन एह देवा मेरी दीदी की कलचादी है वो मुझसे बहुत प्यार करती है ध्यान का है तुम्हारा ठीक है अब कुछ भी नहीं बोलूंगी वैसे एक बात तो मानी पड़ेगी, तुम्हारा गन पकड़ने का स्टाहिल कम्माल का है, अब क्या चाहती हो, तीदी से मिलना है, फोरन आ जाओंगी, तुम ले चलो के क्या, बोलो न, अभी सही वक्त नहीं है, तुम अंदर जाओ, अभाए, ये रास्ता कौन सा है, एई, मुव बन रखो, आज के बाद कभी मत मिला, समझ गी, तुम मुझे छोड़ दोगे तो तुम्हारे साथ ही, वो मैं देख लोगा, और मेरा गिफ्ट, मेरे पास तुम्हे देने के लिए, कुछ भी नहीं है, वैसे मैंने तुम्हे एक बात आज तब नहीं बताए, तुम्हारे ये गन है न, ये मुझे बहुत पसंद है, बाई, शत्रु भाई, बाई, शूति कहीं दिखाए नहीं देरी भाई, भाई वो शायद कहीं भाग गई है, लेकिन इतनी सुरक्षा के बावजूद, वो भाग कैसे गई, ये सब क्या चल रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा है, कहां से आया और कहां जा रहे हैं, ये सब तु खेजिया तुमने, अगर वो लड़की लड़ा के हाथ लगे तो क्या होगा, शूति मिल गई, महीने भर से गायब थी, कहां थी, किस के साथ थी, अँटी, एक कप कॉफी मिलेगी क्या, सर में बहुत दर्थ हो रहा है, अभी से तुम प्यार करती हो या नहीं मेरा ये सवाल नहीं है, शत्रु गैं कहां छुपा है, उसका मुझे जवाब चाहिए, मैं नहीं जानती, लड़ा को पता चल गया तो कोई नहीं बचेगा, सब के सब मारे जाएंगे, किसी को कुछ नहीं होगा, अभी के साथ सब को ए मैं कुछ पूछ रहा हूँ, सिर्फ आपने लिए तुम इतने लोगों की जान जोखी में कैसे डाल सकते हूँ, शत्रु, हमने उन पर भरोसा किया, इसलिए आज हमारी जान पर बनाईए, मैं किसी को मारना पसंद नहीं करता हूँ, अब बोल भी दो, अभी कहा है, मैं नहीं भेजाए उसे, हमें कोई और जगा ढूननी होगी, किसी को कुछ नहीं होगा, मुझे शुर्थी पर बूरा भरोसा है, वो हमारे बारे में कुछ नहीं बोलेगी, मुझे मार भी दोगे, तब भी मैं कुछ नहीं बताऊंगी, आई लाइक यू, पहली भार लगा की, जिन्दगी में अकेला पड़ जाओंगा, तेरी गल्ती की वज़ा से, मैंने तुझे नहीं मारा, तेरे बाहर जाने से, तुझे कुछ नहीं जा इस डर से मारा, आइंदा मुझे छोड़ कर मच जाना, शत्रु ममा, आज तक जाने वाले को, किसने रोका है, लेकिन आज यहां से कोई नहीं जाएगा, देरे वाले कर में एक का का की एक पर तुझे वाले जाने रहाँ, आएगा इंदाएगा जाएगागा जाएगागा उल्पाईगा तुझे तो उल्पावाशे उल्पावाँ, मैं स्ब्सक्राइब ने हैं लिए हैं रखेम यद्धरा आखे माज़े लिए रोड़ारा है से जुछ प्लीज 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 जो गारे लिए कोई अर्फ जोड़ा है से जोड़ा है अपे यपु दोव वागो यहां से जल्दी ज bueno जल्दी पहु जलो तंधो अरे मैं आजाओ ना तुझा ज़र भाद भाद एक मिनट रुक जाओ सर अमारे स्पेट को चला देने वाली भूक और जीवन को नर्ग बना देने वाला दुख मतलब घरीबी और दादा गिरी हम इसी को मिटाने के लिए अंदोलन करते हैं जन्ता में बदलाव लाने के लिए हमने अंदोलन किया है लेकिन रती भर में बदलाव नहीं आया लेकिन हम खुद बदल गए अंदोलन जन्दावाद इंकलाब जन्दावाद तुम लोग एक मिर्ट और इसकी बात सुनते हैं तो तुम लोग भी नकसलवादी बन जाते हैं शुम लोग यह बना गभादे जुम लोग जाते हैं लोग जाते हैं प्च्प्च्प्च्च्च्ट मैं किसी कुद नहीं रिसकी कमी ने साले बात तुझे नहीं चुआ करना मत बच्चों तुम्हारे साथ देवा है तब तक मत डर्ना देवा किसी के पाप से बिनी डरता समझे रहा अंदर जाओ अंदर जाओ अंदर जाओ कु Excuse Committee तो시 में जाओ जाओ ब्रिया झारा जाओ लोगरा好 किसी टेवा को जाओ तुम्हार भूगरे साव ह।च़ जैनी समझा ऐसाली कaukee क क सम्हारा घाओ जया का आंदर येस ह।ब का ., कॉ प्राइब ने स regression सक पास बादार जाएब है घाएब बिला पास актив है पुष्टाएग् पुष्टाएग् लट्टाएग् मैं मैं गुझे भाई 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 शत्रुट साम खत्म होगे कोई नहीं बत्सक्ता हम तो मेरा वक्त भी आगे शेकर गॉंच शेकर गॉंच ऑन डोलन संदबाद मान्य मैं हमेशा से नक्सली था और हमेशा रहूंगा आंदोलन सिंदाभाद आंदोलन सिंदाभाद भाई उसे मारने के लिए एक कोली ही काफी है नहीं चोड़ोंगा अभी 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 रुजाओ अभी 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 तुन्हे एक फॉली चलाई तो वा से कितनी फॉली चलेंगे तुम्हें अधासा भी नहीं आएं अभी आप . . . . प्रकामे! प्रकामे! अखराब! नए? नए? झाल झाल कंट्रोल रूम, कंट्रोल रूम, मिर्शन सक्सेस्टुल, हम काम्याब रहें शृती, वही सब की मौत का कारण है शृती, शृती, शृती कहा है, शृती कहा है मैं अभाय के बग्याट नहीं जी सकती मेरी अपनों को बचाने के लालच में मैं तुम सब की मौत की वज़े बन ले अगर दुनिया में मुझे कोई सबसे स्यादा प्यार करता है तो वो है अब है मैं, आफ यूब है सर, यह पूरा का पूरा एरिया नक्सल वादियों का है आम यह थोड़ा सावधान रहना होगा पूरी जिंदगी एंकाउंटर के सिवा मैंने और कुछ नहीं किया है पुट पुट झाल झाल